हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है भले चंगे होंगे। मैं अजीत चरण स्वागत करता हूं आपको swami vivekanand institute में। ठीक है, तो हम चर्चा कर रहे हैं इतिहास की और इतिहास में चल रहा है सल्तनत डायनेस्टी की चर्चा हो रही है। तो चर्चा को अब आगे बढ़ाते हैं। एक डायनेस्टी मैंने चर्चा कर दी, वो slave dynasty की चर्चा की थी। अब हम चर्चा करते हैं खिलजी डायनेस्टी की। तो खिलजी डायनेस्टी की चर्चा करने के बाद इसका सबसे बड़ा मेन पॉइंट है क्या कि इसका टाइम ड्यूरेशन क्या था खिलजी डायनेस्टी का। ठीक है, तो यहाँ पर हम लिख ले, देख लीजिए, मैं लिख भी देता हूँ खिलजी डायनेस्टी का ड्यूरेशन। ड्यूरेशन क्या था, ड्यू ड्यूरेशन। ठीक है, तो ड्यूरेशन मैं बता देता हूँ। ड्यूरेशन था, ड्यूरेशन ड्यूरेशन इस समय क्या था, खिलजी डायनेस्टी की समय थी एट, जब slave dynasty खत्म हुई थी, यानी कि 1290 में खत्म हुई थी। उसके बाद ये चला था 1320 तक चला था। ठीक है, तो इसका ड्यूरेशन आप नोट कर लीजिए। ठीक है, कि slave dynasty, खिलजी डायनेस्टी का ड्यूरेशन। इसमें जो चर्चा आती है इसके फाउंडेशन किसने डाला, तो जलालुद्दीन खिलजी नाम के व्यक्ति ने इसका फाउंडेशन डाला था। फाउंडेशन किसने डाला था, तो जलालुद्दीन खिलजी। ठीक है, ये नाम लिख लीजिए, Jalaluddin Khilji, J Khilji, K H I L J I, Jalaluddin Khilji. यहाँ पर नाम लिखा हुआ है जलालुद्दीन खिलजी। ठीक है, जलालुद्दीन खिलजी ने इसकी फाउंडेशन कब डाली थी, तो वही टाइम था 1219, है ना, 1290 में इसने फाउंडेशन डाली। और ये ज़्यादा दिन तक शासन नहीं कर पाए, ये मात्र छः साल शासन करते हैं। और इनका शासन कब तक चलता है, तो 90, 90 से 96 तक, 90 से 96 तक, यानी छः साल इन्होंने शासन किया। हुआ क्या था, जलालुद्दीन खिलजी ने इस अपने इन्वेजन के दौरान अपने जो एक्सपेडिशन जो करते थे, जो आक्रमण करते थे, उसमें एक बहुत इम्पॉर्टेंट आक्रमण था जिसमें कैमूर्स पर उन्होंने, कैमूर्स लिख लीजिएगा, Kaimurs, K I M U R S, Kaimur में वहाँ के लोगों की एसेसिनेशन किया था, K A I M U R S, Kaimurs. तो कैमूर्स लोग थे, कैमूर के रहने वाले कैमूर्स थे, तो उन पर इन्होंने आक्रमण किया और वहाँ पर बहुत सारे हत्याएं की थी। इस वजह से क्या हुआ कि इस जलालुद्दीन खिलजी का डिफेम हुआ। क्या हुआ? डिफेम हुआ, यानी इनका नाम बदनाम हो गया। ठीक है, उसके बाद क्या हुआ कि ये जब जैसे ही आगे आते हैं, और ये ओरिजिनल हैं कहाँ से, तो ये भी एक इंफॉर्मेशन है कि ये खिलजी ट्राइब होता है। कहाँ होता है खिलजी ट्राइब? तो खैबर पास पार कीजिएगा तो अरब कंट्री में, यानी Central Asia में एक जाति प्रजाति होती है इंसानों की जिसको कहते हैं खिलजी ट्राइब, तो खिलजी ट्राइब से थे, इसलिए अपने नाम के पीछे खिलजी लगाते थे, ठीक है। तो इस तरह से जब ये शासन किए तो शुरू के दिनों में जब ये आए शासन करने, जीते, यानी जब जीत हुई इनकी, जब दिल्ली पर इनका टाइम आया, यानी कुतुबुद्दीन ऐबक यानी गुलाम डायनेस्टी जब खत्म होती है तो इनका जब टाइम आता है तो ये बहुत दिन तक दिल्ली आए नहीं थे, दिल्ली से शासन नहीं करना चाह रहे थे। क्यों? क्योंकि इनको डर था। डर किस बात का था? तो डर था कि बहुत सारे नॉवेल्स और दिल्ली के लोग, है ना, वो इन उनसे डर रहे थे। नॉवेल्स कौन थे? तो अमीर्स थे। अमीर्स जो उनके ही जो वहाँ के जो थे, कहते हैं कि जिनको कहते हैं खिलाफ खलीफा, खलीफा के कुछ अमीर और पीपल के कुछ, दिल्ली के कुछ लोग, इनसे डर रहे थे। इसीलिए इन्होंने क्या किया था, एक जगह दिल्ली के पास है, है ना, वो जगह लिख लीजिए, किलो किलोग्रा ग्राही, किलोग्राही है, किलोगरही लिखो, के I L O, kilo Garhi, किलोगरही है ना, किलोगरही में ये रुक गए और किलोगरही से इन्होंने शासन किया कई दिनों, कई वर्ष, महीनों तक, कई वर्षों तक, है ना। तो किलोगरही को इन्होंने नाम दिया था, वो नाम इंपॉर्टेंट है, सहरे नाऊ, यानी किलोगरी, किलोगरही को किसके नाम से पुकारते थे? तो सहरे, शहरे नाऊ, एन ए यू, सहरे नाऊ के नाम से किलोगरही को पुकारते थे। समझ में आ रही बात? तो इस तरह से इनका जो इल नेम था, यानी जो फैला हुआ नाम था, शुरू में जब शासन पे आए तो इनका नाम बदनाम हो रहा था, तो इन्होंने अपनी पॉलिसी चेंज कर ली। इन्होंने क्या किया, तो इन्होंने बिल्कुल नॉर्मल बिहेवियर करना शुरू किया, लोगों के साथ अच्छे बर्ताव किए, रिलेशन डेवलप करना शुरू किया, ठीक है, ताकि इनका जो नाम जो उस समय बदनाम हुआ था कैमूर्स की हत्याओं को लेकर के, उसको ठीक कर सके। समझ में आ रही बात, समझे? तो इस तरह से इन्होंने क्या किया कि अपना जो था, जो इल नेम था, उसको ठीक करने की कोशिश की, ठीक है। और फिर क्या हुआ कि ये धीरे धीरे अपना रिलेशन बनाने लगे, अच्छे करने लगे। इस समय कुछ इन्वेजन भी किया था, कुछ एक्सपेडिशन भी किया था। उस एक्सपेडिशन का नाम भी आपको जानना होगा, जैसे रणथंभौर, रणथंभौर में भी आक्रमण किया था इन्होंने, है ना। तो रणथंभौर से लेकिन उतना हत्या वगैरह नहीं हुआ था, लेकिन इसमें एवरेज उनको सक्सेस, सफलता मिली थी। और ये जब एक जगह और इन्वेजन किए थे, मंगोल पर इन्वेजन किए थे, मंगोलों पर इन्वेजन किया था। मंगोलों पर इन्वेजन करने के क्रम में क्या किया था, इन्होंने अपनी पॉलिसी बहुत ही लिबरल कर ली थी, इसीलिए उनके साथ रिलेशन डेवलप हुआ। यानी कि अगर बात किया जाए कि जलालुद्दीन खिलजी की, तो जलालुद्दीन खिलजी का मंगोल के साथ कॉर्डियल रिलेशन रहा, अच्छा रिलेशन रहा, बेहतर रिलेशन रहा। तो एक इंपॉर्टेंट बात आता है कॉर्डियल रिलेशन, यानी इनका जो बिहेवियर था वो चेंज हो गया था, जलालुद्दीन खिलजी का बिहेवियर चेंज हो गया था। इसी समय जब ये चेंज हो रहे थे, इनका स्वभाव परिवर्तन हो रहा था, उसी समय इनका भतीजा जो कि आर्मी में था, सेना में था, सेना नायक था, तो उस समय जिसका नाम क्या था, अलाउद्दीन खिलजी। तो अब दूसरा नाम देख लीजिए, अलाउद्दीन खिलजी, है ना, Alauddin Khilji, A double L A Allah, U double D I N Uddin Khilji, K H I L J I, है ना। तो ये नाम बहुत इंपॉर्टेंट है इतिहास में, अलाउद्दीन खिलजी, ठीक है। ये बड़ा ही अल, अल, अलग किस्म का इंसान था। इसमें खासियत क्या थी, खासियत न कर ले बल्कि एक जुनून था। जुनून ये था कि अपना वर्चस्व कायम करने का जुनून। तो ये क्या करता था कि इन्वेजन करता था, और इन्वेजन करने के वक्त अंडर द जलालुद्दीन खिलजी के टाइम में ही साथ में था और आक्रमण करता था। तो ऐसे कई आक्रमण किए जिसमें बहुत सारे प्लंडर भी उसने किए। प्लंडर मतलब लूटपाट। जब वो जाते थे आक्रमण करते करता था अलाउद्दीन खिलजी, तो खूब सारी संपत्ति लूट करके लाता था। इससे जलालुद्दीन खिलजी खुश भी रहते थे, उस पर यकीन भी करते थे कि ये बहुत बहादुर है। तो वास्तव में जलालुद्दीन बहादुर तो था, लेकिन वो गलत काम करते करते इतना गलत हो गया था कि उसे गलत और सही का फर्क नहीं दिखने लगा, ठीक है। फिर क्या हुआ कि एक जगह का नाम आता है कारा। कारा एक जगह है, एक देश था उस समय। कारा पर इन्वेजन करता है कौन? अलाउद्दीन खिलजी, यानी जलालुद्दीन खिलजी के भतीजे। समझ में आई बात? अब इस कारा इन्वेजन में भी वो बहुत सारा प्लंडर करता है, बहुत सारा, जिसको बूटी इतिहास में कहते हैं, वो लूट करके लाता है। तो जलालुद्दीन के खिलजी के कई एडवाइजर बोलते हैं कि ये जो लूट की संपत्ति लाता है अलाउद्दीन खिलजी, आप क्या करो, उस पर कंट्रोल करो, नहीं तो क्या होगा कि जलालुद्दीन खिलजी अपने मन की करेगा, लेकिन जल अलाउद्दीन सॉरी नहीं तो अलाउद्दीन खिलजी अपने मन का करेगा। तो जलालुद्दीन खिलजी को ये बात उतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं लगती थी, क्योंकि उनको यकीन हो गया था, जलालुद्दीन को यकीन हो गया था अलाउद्दीन खिलजी पर कि वो अच्छा है, जीत रहा है, बढ़िया है। तो इसी क्रम में एक स्थान का मैं चर्चा करता हूं, कारा। कारा में वो लूटपाट करता है, बहुत सारी संपत्ति लेकर के आता है। तो सब जो जलालुद्दीन के एडवाइजर हैं वो कहते हैं कि कारा की सारी संपत्ति पर कब्जा करो, लेकिन वो क्या करता है कि उस पर ध्यान नहीं देते जलालुद्दीन खिलजी। फिर क्या होती है, कहानी आगे बढ़ती है। होता क्या है कि आगे जब वो लूट करके लाता है तो कारा में ही वो अपनी सेना के साथ पूरा का संपत्ति रखता है और वहां पर बुलाता है किसको, तो जलालुद्दीन खिलजी को कि आप ये सारी संपत्ति ले जाइए, है ना। जलालुद्दीन खिलजी कौन था, तो अलाउद्दीन खिलजी का चाचा था। तो चूंकि भतीजे ने बुलाया तो इस वजह से जलालुद्दीन खिलजी उसके पास चले जाते हैं। इसी क्रम में अलाउद्दीन खिलजी क्या करता है, जलालुद्दीन खिलजी की हत्या करता है, है ना। तो यहाँ से अब सत्ता चेंज हो जाती है, शासन का प्रक्रिया बदलता है। और अब आती है बारी किसकी, तो आती है नए शासक जिसका नाम है अलाउद्दीन खिलजी। तो अब जो टाइम आता है, ये ईयर था 1296 की मैं बात कर रहा हूं, यानी 1296 में वो तख्ता पलट कर देता है, है ना। कौन तख्ता पलट करता है, तो अलाउद्दीन खिलजी। अब शासक कौन बनता है, अलाउद्दीन खिलजी, ठीक है। अब आते हैं अलाउद्दीन खिलजी के बारे में कुछ चर्चा करते हैं। इधर देखिए, यहाँ पर जो मैं बात कर रहा हूं उसी का रिपीटेशन यहाँ पर किया हुआ, जो बातें मैंने बताई है अलाउद्दीन खिलजी के बारे में कि कैसे वो प्लंडर किया और कैसे कैसे चीजों को लूटा, ठीक है। तो ये सारी चर्चा मैंने कर दिया था, एक कारा वो जगह था उसका मैंने चर्चा कर दिया था। आप एक बार इन लाइनों के थ्रू गो थ्रू हो सकते हैं, है ना, और इसको एक बार देख सकते हैं। Alauddin had eye on the immense wealth of Devgiri. Devgiri पर भी अलाउद्दीन का नजर था, है ना। देवगिरी एक और जगह था। एंड वो क्या मेड एक्सपेडिशन अगेंस्ट, देवगिरी के अगेंस्ट में एक्सपेडिशन करता है Devgiri without taking the permission of Jalaluddin. और जलालुद्दीन से उस समय जब करता है अलाउद्दीन एक्सपेडिशन तो जलालुद्दीन से परमिशन नहीं लेता, है ना। तो यही सारी बातें कही गई कि वो अपने मन की कर रहा था। Achieved victory over Yadav king. Devgiri में यादव किंग का राजा था, यानी देवगिरी एक इंपॉर्टेंट जगह आता है, ये पूछता है यहां से, देवगिरी, देवगिरी, है ना। तो देवगिरी में किसका शासन था, तो यादव्स का था, यादवाज, है ना। तो यादवाज पर क्या करता है कि आक्रमण करता है अलाउद्दीन खिलजी और बुरी तरह से उसको उसकी प्लंडर करता है, यानी लूटपाट करता है, है ना। यादवाज किंग, उस यादव किंग का नाम क्या था ये भी पूछता है, तो रामचंद्र देवा नाम था। क्या नाम था, Ramchandra, C H N D R A, Chandra Deva, है ना। तो ये नाम था किसका, तो यादव किंग देवगिरी के थे, है ना। एंड कलेक्टेड ह्यूज बूटी, बूटी कहते हैं लूट की संपत्ति को बूटी कहते हैं। बूटी क्या है, तो लूट की संपत्ति, लूट की संपत्ति बूटी होती है, है ना। प्लंडर लूट को कहते हैं और लूट की संपत्ति को बूटी कहते हैं। तो बहुत सारा बूटी लेकर के गया, ठीक है।
Alauddin victory made Jalaluddin happy. इस तरह से जब अलाउद्दीन जीतता था, बहुत सारा संपत्ति लूट कर आता था अलाउद्दीन, ये अल, खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी, तो जलालुद्दीन खिलजी क्या होते थे, बहुत खुश होते थे, ठीक है। आगे की बात है, hence advice to conceal and get booty from Alauddin before, है ना। और बहुत सारे लोग उनको एडवाइस, मैंने चर्चा कर दिया है कि एडवाइस देते थे, लेकिन उनका फेथ था, जलालुद्दीन खिलजी विश्वास करते थे, कॉन्फिडेंस थे उन पर, अलाउद्दीन खिलजी पर, कि ये ठीक लड़का है, ठीक है। आगे क्या हुआ, द चौहान्स पर भी उसने आक्रमण किया था। जितने भी हिंदू राष्ट्र उस समय थे, हिंदू ज्यादातर शासन चल रही थी, हिंदू यानी राजपूत डायनेस्टी चल रही थी, तो राजपूतों का पर का शासन था, तो जितने भी राजपूत शासक थे वो सब पर बारी बारी से आक्रमण करता है, ठीक है। वो आक्रमण कई जगह करता है, वो मालवा में आक्रमण करता है, वो कई राजाओं को और सब जगह लूटपाट मचाता है, ठीक है। आगे बात करते हैं, यानी कारा की बात आती है, तो मैंने कहा कि कारा पर भी उन्होंने एक्सपेडिशन किया अलाउद्दीन खिलजी ने, और अलाउद्दीन खिलजी ने कारा में भी बहुत सारी संपत्ति लूटी, यानी बहुत सारा बूटी बनाया। फिर क्या हुआ, उन बूटी को देने के लिए बुलाया गया और फिर असैसिनेट करता है, यानी हत्या करता है किसकी, बुला करके धोखे से हत्या कर देता है किसकी, अलाउद्दीन खिलजी करता है अपने चाचा यानी जलालुद्दीन खिलजी की। तो ये बात मैंने चर्चा कर दी थी, अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, अब देखिए इस कहानी को आगे बढ़ाते हैं, यानी कि अब कहानी आती है अलाउद्दीन खिलजी के शासन की, ठीक है। तो अलाउद्दीन खिलजी का पीरियड यानी रिजीम जो आता है अलाउद्दीन खिलजी, तो एक टाइम अलाउद्दीन खिलजी का आप नोट कर लीजिए, एक टाइम है वो बनता है 1296 में वो आता है और 1316 तक वो किंग रहता है दिल्ली डायनेस्टी में, यानी दिल्ली सल्तनत में वो शासक रहता है। कितने वर्षों तक, तो शुरू होता है कब से, तो 1296 से, और खत्म कब तक होता है, तो 1316 तक, यानी 1360 तक 16 वर्ष और इधर 4 वर्ष, यानी 20 इयर्स, 20 साल तक क्या करता है अलाउद्दीन खिलजी दिल्ली सल्तनत पर कायम रहता है, है ना। इन 20 सालों में वो क्या-क्या करता है उसकी चर्चा करेंगे, ठीक है। आते हैं, चर्चा शुरू करते हैं, ठीक है। After the death of Jalaluddin, Jalaluddin जब डेथ हो गई तो जलालुद्दीन के डेथ के बाद सीधा जो क्लेमेंट है यानी जिसका दावा गद्दी पर है वो जलालुद्दीन का अपने अपना बेटा, क्योंकि ये तो अलाउद्दीन भतीजा था, लेकिन राजा का बेटा राजा होता है, ये परंपरा थी, तो उस अनुसार से जलालुद्दीन का अपना बेटा क्लेमेंट था जिसका नाम था अर, अरकाली खान। अरकाली खान, ये नाम नोट कर लीजिए, मैं यहां पर लिख देता हूं। जलालुद्दीन का बेटा का नाम था अरकाली, अरकाली खान, के एच एन, ये बड़ा वाला बेटा का नाम था, जलालुद्दीन का बड़ा बेटा का नाम अरकाली खान था, ठीक है, अरकाली खान था।
और अरकाली खान और छोटा बेटा का नाम था Quadra Khan, Q A D R A, Quadra K H A N Khan. ये दो बेटा था जलालुद्दीन का, एक बड़ा था और एक छोटा था, ठीक है। तो करता क्या है कि ए क्लेमेंट तो वो है बड़ा वाला अरकाई खान, अर, अरकाली खान, लेकिन अरकाली खान को राजा घोषित नहीं करता। क्यों? क्योंकि जो विडो थी किसकी, जलालुद्दीन की, यानी कि जलालुद्दीन की वाइफ, उसको कहा जाता है कि वो उसने घोषणा कर दिया, उनको मल्लिकाए जहान बोला जाता था, यानी वाइफ को क्या बोला जाता था, तो मल्लिकाए जहान। तो मल्लिकाए जहान ने पहले ही घोषणा कर दी थी कि मेरा बड़ा बेटा राजा नहीं बनेगा बल्कि छोटा बेटा राजा बनेगा। छोटा बेटा का नाम क्या था, Quadra Khan, Quadra K H A N Khan. तो क्वाड्रा खान को राजा घोषित कर दिया गया था। लेकिन हुआ क्या कि जब उसको राजा बनने की बारी, बारी आई तो जब से जैसा कि घोषित किया था the original name of the Alkai, है ना, खिलजी, हाँ, तो वो क्या किया कि इसको दोनों को, तीनों को कैद कर लिया गया। अल्लाह अलाउद्दीन खिलजी ने क्या किया कि तीनों को कैद कर लिया, जिसमें किस दो की आंखें फोड़ दी, किसकी, तो अर, अरकाली खान की आंखें फोड़ दी और क्वाड्रा खान की। और जो वाइफ थी, यानी जो जलालुद्दीन की खिलजी की वाइफ थी, उसको जेल में डाल दिया, ठीक है। तो इस तरह से वो शासक घोषित कर दिया, यानी कि खुद को इनको अंधा बना करके और शासन पर कब्जा करके खुद अलाउद्दीन खिलजी शासक डिक्लेयर कर दिया। कब? 1296 में वो खुद को डिक्लेयर करता है शासक। अब यहां पर कुछ और पर्सनल इंफॉर्मेशन की बात कर दें कि अलाउद्दीन खिलजी का असली नाम क्या था। तो अलाउद्दीन का खिलजी का असली नाम यानी रियल नेम की बात करें, रियल नेम, रियल नेम क्या था, तो गुरु गुरु सप था, गुरु सप, हाँ, अली गुरु सप, A L I Ali G U R U Guru S H A P Shap, है ना। अलाउद्दीन खिलजी का ओरिजिनल नाम था अली गुरु सप। यहां पर आप नोट कर लीजिए नाम Ali Guru Shap. He was the son of, और पिताजी का नाम क्या था, तो शिशाबुद्दीन मसूद नाम था, शिशाबुद्दीन मसूद, यानी फादर कौन थे इसके, तो शिशाबुद्दीन मसूद, शिशाबुद्दीन बुद्दीन मसूद, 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 है ना। शिशाबुद्दीन मसूद के बेटे थे कौन, अलाउद्दीन खिलजी, है ना। तो अलाउद्दीन खिलजी का ओरिजिनल नाम क्या था, तो गुरु शप, अली गुरुशप, सिर्फ गुरुशप नहीं, अली गुरुशप। अलाउद्दीन खिलजी का असली नाम अली गुरुशप, पिता का नाम तो शिशाबुद्दीन मसूद, ठीक है। अब यहां से आता है ब्रदर का नाम था, है ना, ब्रदर ऑफ, और ये भाई कौन किसके होंगे, तो स्वाभाविक है कि जलालुद्दीन खिलजी चाचा थे तो उनके भाई थे। कौन भाई थे, तो शिशाबुद्दीन मसूद भाई थे, ठीक है। अब आगे की चर्चा करते हैं। After Jalaluddin Alauddin Khilji declared himself the sultan. अब सुल्तान बन जाता है ऑफ दिल्ली। डेट याद रख लीजिए कब बना, तो जुलाई में बना था नाइनटीन, अ, ट्वेल्व हंड्रेड नाइन्टी सिक्स को, ठीक है। तो इस तरह से जब वो शासक बनता है तो खुद को एक नाम घोषित करता है। क्या घोषित करता है, तो वो खुद को कहता है कि मैं पूरा विश्व जीतूंगा, विश्व विजेता बनूंगा, ठीक है, जैसे सिकंदर ने कहा था। तो अपने आप को वो टाइटल एक देता है, खुद को कहता है क्या, सिकंदरे शानी, मैं सिकंदरे शानी हूं, है ना। सिकंदरे शानी एक टाइटल है उनका। वो एक कॉइन भी चलाता है अलाउद्दीन खिलजी, जिस पर अपना नाम सिकंदरे शानी लिखता है। सिकंदरे शानी मतलब विश्व विजेता, है ना, विश्व विजेता जैसे अलेक्जेंडर को कहा जाता है। तो उसकी भी ख्वाब ऐसी ही थी, लेकिन बहुतों लोगों ने उसको समझाया कि एक ख्वाब पालना छोड़ दो। फिर क्या हुआ कि वो उस चीज़ों पर कंसंट्रेट नहीं किया, लेकिन अपने नेचर और प्रकृति से वो कई काम करता रहा, ठीक है। तो आगे की कहानी आती है, आगे बढ़ती है। यानी सिकंदर शाह, शानी लिखवा तो दिया था, लेकिन उसके लिए वो ज़्यादा कंसंट्रेट नहीं हुआ, यानी उसको दिमाग में बिठाया नहीं, ठीक है। तो इस तरह से कहानी यहां तक आती है। अब आगे होती है, आगे की कहानी मैं चर्चा करता हूं। हुआ क्या कि Alauddin Khilji himself presented as God on the earth, अपने आप को खुदा के रूप में प्रेजेंट कर रहा था, यानी कि मैं ही भगवान हूं ऐसा कह रहा था, ऐसा और बिहेव भी कर रहा था। In the decision of various ना, hence he took no help, और इसीलिए वो किसी की मदद नहीं लेता था। जब वो कोई डिसीजन लेता था, कोई भी निर्णय उसे लेना होता था, कोई भी पॉलिसी उसे चलानी होती थी, तो वो किसी भी का नो डिसीजन, नो अदर्स, किसी का डिसीजन नहीं सुनता था, ठीक है। केप्ट अमीर्स, और इस दौरान उसने क्या किया, कुछ नई चाल भी चली। क्या चाल चली, तो अमीर्स नॉवेल्स या फिर खलीफा जो थे, जिनके इशारे पर चलता था, नॉवेल्स, खलीफा, अमीर्स, ये सब क्या उलेमा, शरीयत वगैरह लगाते थे, है ना। तो अमीर्स का, नॉवेल्स का और खलीफा का अवॉइड किया इसने। तो इसके अवॉइड करने के कारण इसके शत्रु बहुत ज्यादा हो गया, दुश्मन बहुत ज्यादा इसने पाल लिया। ओनली द कोतवाल ऑफ दिल्ली, है ना, अमीर्स, उलेमा Away from the interference, सबको हटा दिया, अपने मामले में किसी को आने नहीं देता था। Only the Kotwal of Delhi, सिर्फ कोतवाल जो होता था वो अलाउद्दीन के साथ रहता था, है ना, और वही एडवाइस करता था। कोतवाल एक होता था, पोस्ट था कोतवाल का, और कोतवाल को अपने साथ अलाउद्दीन खिलजी रखता था और उसी की बातों को मानता था। समझ में आ रही बात? यहां तक बात समझ में आई। Sultan Alauddin thought neither sought of the recognition of the kingship of Khalifa. खलीफा से कोई उसको परमिशन लेने की जरूरत नहीं थी, खलीफा को अवॉइड कर रहा था। इस तरह से वो क्या किया, सेल्फ में अपने आप में एक बात कही कि यस्मिन उल खिलाफत, यानी ये अब किसी की बात नहीं सुनेगा, है ना, सेल्फ, है ना, हिमसेल्फ, स्टेड हिमसेल्फ, और स्टेड हिमसेल्फ अपने आप में मेंटेन करेगा, खुद को चलाएगा, यानी इसको कहा यस्मिन उल खिलाफत, है ना। तो इस तरह से अमीर अल माइना और पूरा यस्मिन उल खिलाफत और अमीर अल माइना के नाम से इसने कहा कि मैं अपनी शासन खुद चलाऊंगा। The first one of the revolt against the rule of the Alauddin Khilji. Alauddin Khilji के अगेंस्ट रिवोल्ट हुआ वेयर द मुस्लिम मंगोल्स, और मुस्लिम मंगोल्स जो थे, मंगोल प्रजाति होती है इंसानों की, उसमें मुस्लिम्स भी होते हैं, मंगोलिया, मंगोलिया से आए हुए जो मुस्लिम होते हैं उनको मंगोल्स मुस्लिम कहते हैं। तो Mongols Muslim settled in Delhi during the जल, जलालुद्दीन खिलजी। तो दिल्ली में कुछ मंगोल्स थे जो मुस्लिम थे, वो दिल्ली में सेटल थे। जब अलाउद्दीन खिलजी बन रहा था तो उस समय जलालुद्दीन खिलजी के टाइम में ही कुछ मंगोली प्रजाति, मंगोल प्रजाति के मुस्लिम दिल्ली में सेटल हो गए थे। ठीक है, आगे की बात आती है जलालुद्दीन खिलजी इन 19, अब बात यह है 1299 की बात आती है, यानी ईयर आगे बढ़ता है, यानी 96 में वो शासक बनता है, यानी 1296 में वो क्या बनता है, शासक बनता है अलाउद्दीन। लेकिन 1299 में क्या होता है कि एक बात होती है, वो क्या होती है, 1996 the Mongols were sent Alauddin Khilji against Gujarat, है ना, है ना, गुजरात, अब गुजरात में के में जाता है under the command of Nusrat Khan और उल, उल, उलग खान, है ना। दो व्यक्ति को गुजरात में, एक गुजरात में कौन, मंगोल ज्यादातर कहाँ थे, मंगोल थे, मंगोल गुजरात में थे। तो गुजरात में भेजता है क्या, गुजरात में भेजता है किसको, अपने दो कमांडर को, अलाउद्दीन अपने दो कमांडर को भेजता है, यानी कि सेना नायक को भेजता है। वो सेना नायक कौन है, तो एक का नाम है नुसरत खान, है ना, ये नाम याद रख लीजिए, नुसरत खान, या मैं, मैं लिख देता हूं Nusrat, N U S R A T H, Nusrat K H, Nusrat T H, नुसरत खान के एच ए एन, एक नुसरत खान है और दूसरा का है Ulugh Khan, U L G H, U L E G H, Ulugh Khan के एच ए एन। इन दोनों को कहाँ भेजता है? इन दोनों को भेजता है कहाँ? तो यहाँ भेजता है, मैंने बताया जगह का नाम, वो गुजरात भेजता है। गुजरात किस लिए भेजता है? तो गुजरात में कहता है क्या कि इस पर मंगोल्स पर आप अटैक करो, एक्सपेडिशन करो, है ना, वह सक्सेसफुल आर्मी प्लंडर। और यहाँ पर क्या करता है, ये दोनों जाता है और सक्सेसफुली प्लंडर करता है ए लॉट ऑफ वेल्थ। और वहां पर नुसरत खान डिमांडेड, है ना, और सबसे डिमांड करता है नुसरत खान। क्या डिमांड करता है? तो बूटी डिमांड करता है। बूटी क्या होता है? तो लूटी हुई संपत्ति। तो वन फोर फाइव बूटी डिमांड करता है। New Muslims refuse to do so and killed a number of royal family. और इस तरह से वहां पर जो मुस्लिम्स थे, वो जिनसे बूटी मांगा गया था, वो डिनाई करता है। तो नुसरत खान और उलग खान दोनों मिलकर के क्या करता है, वहां पर बहुत सारा हत्या लूटपाट करता है और मुस्लिम फैमिली को टॉर्चर करता है। Nusrat Khan and Ulugh Khan put end to the revolt. और इस तरह से वो पूरा विद्रोह जो होता है मुस्लिमों का उसको दबा देता है। और उसके बाद रणथंभौर की तरफ आगे बढ़ता है। आगे कहाँ बढ़ता है? रणथंभौर की तरफ, है ना। तो इस दर, तरह मैंने बताया कि वो किस तरह से चल रहा था अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी एक तो शत्रु ले रहा था, खुद मुसलमानों के विरुद्ध खड़ा हो रहा था, दूसरा शत्रु ले रहा था, खलीफा की बात नहीं मिल रहा था, उलेमा की कोई कदर नहीं कर रहा था। इस तरह से सारा चीज, उलेमा क्या नीति निर्देशक चलाने वाले जो खलीफा होते थे उनकी बातों को नहीं सुन रहा था। तो इस पेज में आपने पूरा देखा क्या? देखा यही कि कैसे कैसे वो अपना एटीट्यूड बदल रहा था, क्या क्या कर रहा था शासनकाल में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगली चर्चा करते हैं। नेक्स्ट देखिए, अगली चर्चा में आती है खान, अगली चर्चा में करते हैं तो अकत खान के नाम से। अकत खान ये क्या था? अकत खान, ये नाम लिख लीजिए, ए के ए टी, ए के ए टी, ए के ए टी, अकत के एच ए एन। ये कौन था अकत खान? तो अकत खान भतीजा था। किसका भतीजा था? तो अलाउद्दीन खिलजी का, यानी अलाउद्दीन खिलजी के भाई का लड़का था। ठीक है, तो अकत खान क्या करता है, नेफ्यू है, है ना, अलाउद्दीन खिलजी का। ट्राई टू किल अलाउद्दीन, और वो इसकी ख्वाहिश क्या हो जाती है अकत खान कि मैं अलाउद्दीन खिलजी को मार करके मैं शासक बन जाता हूं। ठीक है, तो इसने क्या करता है कि ये जब एक एक्सपेडिशन करता है रणथंभौर में, तो उसी समय रणथंभौर एक जगह पर आक्रमण होता है, उसी समय सुल्तान अल्लाह जी का स्टेट है ना, त्रिपाल, त्रिपाल में और हंटिंग के वक्त रहता है, मतलब कि कहीं पर हंटिंग शिकार पर जाता है और उस समय अकेला पड़ जाता है। कौन? अलाउद्दीन खिलजी। तो ये क्या करता है, अकत खान क्या करता है, अपने ग्रुप के साथ वहां जाता है और इस पर तीरों से बेजोड़ हमला करता है। और क्या होता है कि अलाउद्दीन खिलजी बुरी तरह से घायल होकर के गिर जाता है। अकत खान को लगता है कि अलाउद्दीन खिलजी मर गया, लेकिन बात होती ऐसी नहीं है। बात होती है क्या कि अकत खान कंफ्यूजन में हो जाता है और वो मरता नहीं, यानी अलाउद्दीन खिलजी मरता नहीं। फिर क्या आता है, है ना, तो इस तरह से जब वो आता है, पता चलता है बाद में अकत खान को कि अभी जिंदा है, तो भागने की कोशिश करता है, लेकिन अलाउद्दीन खिलजी क्या करता है, उसको पकड़ लेता है, यानी है ना, और पकड़ने के बाद उसकी आंखों को फोड़ कर देता है, यानी उसको अंधा बना देता है, यानी अपने भतीजे को अंधा बना देता है। कौन? अलाउद्दीन खिलजी। और फिर शासन चलता है, आगे बढ़ता है। ठीक है, अगली चर्चा करते हैं। अब ये तो बात हुई कि कैसे कैसे वो क्रूरता से अपना शासन चला रहा था, क्या-क्या सिस्टम था। अब है कि उसका गवर्निंग सिस्टम क्या था, किस तरह से वो शासन चलाता था। तो अब हम उसकी चर्चा करते हैं सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन। ये बात आती है किसके बारे में, सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन की बात कर रहे हैं। तो इस सेंट्रल एडमिशन की एडमिनिस्ट्रेशन की चर्चा एक बार मैंने और की थी, वो की थी गुप्ता पीरियड में। ठीक है, ठीक सिमिलरली वैसा ही सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन इसके साथ समय में ही था। सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन कहने का मतलब ये हुआ कि ये पूरा शासन का जो तंत्र था वो कहाँ से कंट्रोल होता था, तो वो राजा से कंट्रोल होता था। राजा यानी अलाउद्दीन खिलजी से। ठीक है, तो Alauddin Khilji centre of administration था, यानी शॉर्ट में कह ले पूरा एडमिनिस्ट्रेशन किसके हाथ में होता था, तो अलाउद्दीन खिलजी, एक खिलजी के पास से होता था। ठीक है, अब एक कैसे चल चलाता था पूरा सत्ता, पूरी से राजपाट कैसे चलाता था, उसकी चर्चा कर लेते हैं। एडमिनिस्ट्रेशन कैसे होता था इसका। ठीक है, तो सबसे बड़ी चीज होती थी कि ए है ना, ये क्या करता था कि कुछ इसे खुद सो सुप्रीम पावर, जितनी भी सुप्रीम पावर थी इनके हाथ में, यानी अलाउद्दीन खिलजी अपने हाथ में सुप्रीम पावर रखे हुए था। एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेटिव, यानी जो भी निर्णय लेता था खुद लेता था, जो कानून का डिसीजन होता था खुद होता था, जुडिशियल मैटर पर खुद देखता था। तो ये सारे काम क्या करता था अलाउद्दीन, खुद ही उसमें इन्वॉल्व होता था। He was helped a number of, है ना, बहुत सारे मिनिस्टर्स होते थे जिनके सहायक, जिनको अपने साथ रखता था, जैसे कि गुप्ता पीरियड में होता था। एंड टेंडर्स नो सजेशन, लेकिन किसी के सजेशन के लिए बाउंडेड नहीं था। सबसे सजेशन तो लेता था, लेकिन निर्णय वही लेता था जो उसके मन में आती थी। अलाउद्दीन के मन मर्जी में जो आता था वही डिसीजन फाइनल होता था। ठीक है, तो इस तरह से सुल्तान कंकरिंग वेरियस मैटर्स, है ना, has no Found of the struggle and the sultans on the coin. और इसके नीचे अपने पास क्या रखता था, तो एक वजीर रखता था। वजीर कहने का मतलब कि एक मंत्री होता था, सेंट्रल मंत्री, उसको वजीर कहते थे, तो वजीर कहते थे। वजीर occupied the position next to sultan. सुल्तान के अगर बाद कोई होता था इसके शासनकाल में तो कौन होता था, तो वजीर होता था। वजीर, वजीर को अपने साथ रखता था, तो वजीर इसके साथ होता था। और सुल्तान hence was most powerful of the ministers. और इस तरह से ज्यादातर मिनिस्टर्स क्या होते थे, पावरफुल होता था। और ये क्या करता था, वजीर सबको वेरियस पोस्ट देता था जिस पर कि वजीर की नजर होती थी, यानी वजीर पूरा का पूरा देखरेख करता था और वजीर से रिपोर्ट लेता था कौन, तो अलाउद्दीन खिलजी। ये इसका सिस्टम था एडमिनिस्ट्रेशन का, ठीक है। तो ही maintain the law and order and check the check, मतलब लॉ एंड ऑर्डर के देखता था और सारी चीजों की निगरानी करता था, ये सारा काम होता था। इसको कहा जाता आटे मामलिक, आटे मामलिक का पोस्ट देता था, है ना, क्योंकि ये पूरा मामला देखेगा और सारा चीज देख रेख निगरानी करेगा, ठीक है। और इस तरह से इस पूरा सिस्टम चलाता था, है ना। आगे की बात करते हैं, मिलिट्री डिपार्टमेंट इसका था, अपना मिलिट्री डिपार्टमेंट था जिसका नाम था दोमने अर्ज, दोमिने अर्ज, दोवाने अर्ज, दोवाने अर्ज, दोवाने, दोवान ए अर्ज, ए आर जेड। तो ये क्या था, मिलिट्री सिस्टम था, यानी ये पूरा मिलिट्री को मेंटेन करता था। इस तरह से पूरा इसकी सेना थी, है ना। इकोनॉमिक रिफॉर्म्स लाया था अलाउद्दीन खिलजी ने। हो, होता था क्या कि करप्शन को रोकने के लिए, भ्रष्टाचार को रोकने के लिए अलाउद्दीन खिलजी ने अपने शासनकाल में इकोनॉमिक रिफॉर्म लाया था। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि किस तरह से रिफॉर्म लाया था, इकोनॉमिक रिफॉर्म लाया था, ठीक है। टैक्स कलेक्शन करता था, टैक्स कलेक्टर होता था जो कि कनेक्शन करता था, है ना। तो ये सारा सिस्टम था, है ना। तो इस तरह से चलता था उसकी आर्मी। इसके लिए एक डिपार्टमेंट उसने बनाया था, कुरी अल क्वाट, कुरी अल क्वाट, ये डिपार्टमेंट लिख लीजिए, क्वारी अल क्वाट। यहां पर मैं लिख दूं क्वारी अल क्वाट, Q A R I, क्वारी अल क्वाट, quart, Q U R U T, Q U R U T, है ना। तो ये क्या करता था, है ना, was charge of the judicial department. ये जो डिपार्टमेंट था ये जजमेंट करता था, J U D G M N T, यानी कि न्याय करने के लिए एक अक्सर एक अपना डिपार्टमेंट बना रखा था। यानी कि बात करें तो कैसा एडमिनिस्ट्रेशन था, तो खुद सेंट्रल पावर में था, most of the power Alauddin के पास था, अपने पास वजीर रखता था। वजीर क्या करता था, मिनिस्टर्स जो होते थे उसके कांटेक्ट करता था, और मिनिस्टर्स क्या करते थे कि सारे सिस्टम को चलाते थे। अलग अलग डिपार्टमेंट बनाया हुआ था, अलग अलग हेड उसके बनाए हुए थे, इस तरह से पूरा सिस्टम था उसका, ठीक है। तो ये चर्चा यहां तक हमने की, अब आगे बढ़ते हैं।
अब आगे आते हैं जुडिशियल एडमिनिस्ट्रेशन की बात मैंने कर दी है ना। अब कहते हैं जुडिशियल एडमिनिस्ट्रेशन, न्याय कैसे करता था, है ना, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दा होता है कि जनता को कैसे जजमेंट मिले, न्याय कैसे मिले। अगर अन्यायी राजा हो जाएगा तो ज्यादा दिन संगठन चलेगा नहीं। तो न्याय के लिए क्या करता था, सुल्तान हैड जुडिशियल एडमिनिस्ट्रेशन बिलो, हाँ अपने नीचे क्या रखता था, जुडिशियल, जुडिशियल एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम रखता था, जिसका नाम दिया था क्वाजी उल क्वार्ट, क्वाजी उल quart, Q A Z I, Qazi ul Qurat, Q U R A T, Qurat, ठीक है। तो इसमें क्या होता था कि जुडिशियली जितने भी जजमेंट होते थे, जितने भी केसेज आते थे, जैसे किसी ने किसी का ही चोरी कर ली तो चोरी का क्या जजमेंट होना चाहिए, किस विलेज में हुआ, कहां पर हुआ, ये सारे पर नजर अलाउद्दीन खिलजी खुद रखता था, यानी पूछता था, इन्वेस्टिगेट करता था सारे डिस्प्यूट, जितने भी डिस्प्यूट होते थे छोटे बड़े, जिसमें जो माना जाता था कि इसका दोष है तो उस बहुत प्रॉम्प्ट होता था, यानी खुद जो होता था अलाउद्दीन खिलजी क्या था, बहुत प्रॉम्प्ट था इन मामलों में। और वो क्या करता था, इस जगह जो भी पाया जाता था दोषी उसको टॉर्चर करता था। टॉर्चर करने का भी इसका तरीका बहुत अलग किस्म का था। ये क्या करता था, जैसे किसी ने तौल में बेईमानी कर ली तो उनके शरीर से मांस निकाल लेता था, तो इस तरह से बहुत हीनियस टॉर्चर करता था, ठीक है। तो इसका टॉर्चर बहुत जनता को इस वजह से क्राइम था, था जो रुका हुआ था, क्राइम कम होता था, ठीक है। तो इस तरह से सुल्तान मिलिट्री रिफॉर्म भी लाया था। ये तो था मार्केट सिस्टम था, मिलिट्री रिफॉर्म भी लाया था, यानी सेना में भी सुधार इसने बहुत अच्छी तरीके से किया था। सेना में क्या किया था, तो मिलिट्री रिफॉर्म में prior to rule Alauddin Khilji, इसके पहले जो होते थे गवर्नर्स, है ना, गवर्नर्स अरेंजिंग द आर्मी, ये डेली क्या करता था, आर्मी को अरेंज करता था, आर्मी की सेना को देखता था। और आर्मी में भी ये क्या, इसने क्या किया था कि सब जो सैनिक थे इसके, जितने भी सैनिक थे उन सैनिकों को सैलरी का सिस्टम दिया था, सबको सैलरी मिलता था। पैदल वाले चलने वाले सैनिकों की सैलरी अलग होती थी, घोड़े पर लड़ने वाले सैनिकों की सैलरी अलग होती थी, हाथी पर लड़ने वाले सैनिकों की अलग होती है थी। देखिए यहाँ पर थोड़ा सा चर्चा मैं कर दूं कि जो इन्फेंट्री थे, जो पैदल लड़ते थे, जो सेना पैदल लड़ती थी, उसकी सैलरी जो दी जाती थी वो मैं चर्चा कर दूं, वो सैलरी दी जाती थी, वो सैलरी थी अस्पा में दी जाती थी, ये तीन थ्री हंड्रेड थर्टी फोर दिया जाता था। थ्री हंड्रेड थर्टी फोर क्या दिया जाता था, सोल्जर्स जो हॉर्स पर लड़ते थे, और इससे कुछ कम मिलता था जो कि पैदल सेना लड़ते थे, ठीक है। यहाँ पर एग्जैक्ट अमाउंट नहीं आ रहा है, इससे अड़तालीस, सेवेंटी एट कम मिलता था, 78 कम मिलता था। तो इस तरह से सैलरी भी सारी सेनाओं को दी जाती थी ताकि वो बढ़िया से लड़ सके, ठीक है। तो इस तरह से पहले कोई सैलरी नहीं होती थी, लेकिन इसने क्या चलाया, अलाउद्दीन खिलजी ने एक सैलरी सिस्टम बनाया, यानी कि अपनी सेना को मजबूत करने के लिए, क्योंकि सेना ही तो लड़ती है ना, तो सेना को मजबूत करने के लिए सारी फैसिलिटी दे रखा था। मार्केट का भ्रष्टाचार रोकने के लिए मार्केट रिफॉर्म सिस्टम लाया था, है ना। मार्केट में बहुत सारे काम करा, आगे चर्चा करते हैं कैसे कैसे रिफॉर्म आया था, क्या क्या किया था, ठीक है। अगली चर्चा आती है फॉर मेंटेनिंग लार्ज आर्मी, अपनी पूरी सेना को मेंटेन करने के लिए, ऑल्सो एंटरिंग the current Alauddin Khalji, है ना। तो ये क्या करता था कि एसेंशियल कमोडिटीज जो होते थे लोगों को, जो शासन काल में जो लोग इसके रह रहे थे, तो इसको अलाउद्दीन खिलजी को ये भी चाहिए था कि हमारा सेना भी मेंटेन हो। तो सेना को मेंटेन करने के लिए जो एसेंशियल फूड होता था, जो वहाँ के लोग उसके शासनकाल में दिल्ली सल्तनत में जो रहते थे, तो उनको एसेंशियल फूड जो खरीदते थे, जैसे रोटी चावल इस जो खरीदते थे, इस पर क्या था, इस, इसका एक फिक्स कॉस्ट था, ताकि उस कॉस्ट से कुछ हिस्सा जाए कहाँ, इस राजा के पास, ठीक है। तो इस तरह से पूरा एक मार्केटिंग सिस्टम था, है ना। हिस्टोरियन के अनुसार से के ओपिनियन है क्या, द प्राइस कंट्रोल, है ना, प्राइस का कंट्रोल होता था पूरा मार्केट इनके प्राइस से, है ना। तो प्राइस कंट्रोल के लिए एक सुपरिटेंडेंट यूज होता था, एक सुपरिटेंडेंट आता था जो मार्केट को ऑब्जर्व करता था, मार्केट को देखता था, यानी जहां भी सेल परचेज हो रहा है वहां पर क्या होता था, मार्केट होता था, स्पायोज होता था, बहुत सारे जासूस होते थे, वो खबर रखते थे कि कौन सा व्यापारी कितने में सामान बेच रहा है, ठीक है। कहीं कहीं पर किसी तरह का करप्शन होता था तो बुरी तरह से टॉर्चर करता था। इस तरह से उसका पूरा सिस्टम था ताकि उसका पूरा मार्केट उसके हाथों में रहे। तो इसका पूरा मार्केट रिफॉर्म सिस्टम जो था बहुत अच्छा था, ठीक है। मार्केट है ना, और इसका जो था ना Malik, Malik Kabul was the given post of the Saina medal, सेना मेडल। और एक इसका सेनापति था जिसका नाम था मलिक कप, कपूर, यहाँ पर कबूल था, यहाँ पर लिखा हुआ मलिक कबूल, है ना। तो उनको ये दे, देता था, है ना, सेना मंडल का अध्यक्ष बनाता था, सेना मंडल बना, बन, बनाया था, ठीक है ना। तो चेक और इस तरह से पूरा उसका चलता था, वो पूरी ड्यूटी क्या लग रही है, टैक्स क्या लग रही है, इस सब चीजों पर ख्याल रखता था। आगे चर्चा करते हैं कि कैसे कैसे वो आगे की कार्रवाई करता था अपने स्टेट्स में, अपने राज्य में, ठीक है। अलाउद्दीन खिलजी मर्चेंट्स को, जो मर्चेंट मोबाइल मर्चेंट थे, पहले क्या होते थे, बहुत सारे व्यापारी ऐसे होते थे जो घूम घूम करके व्यापार करते थे, यानी कहीं से सामान लेकर के आया और कहीं मार्केट में बेच दिया। अब इसने क्या किया कि मार्केट रिफॉर्म सिस्टम जब लाया अलाउद्दीन खिलजी ने, तो उसने क्या किया कि नहीं, ऐसा नहीं होगा कि कोई आप कहीं भी सामान बेच बेच दोगे, आपको क्या करना होगा कि हमारे लिस्ट में आना होगा। तो इसने क्या किया कि एक लिस्ट सिस्टम जारी किया, यानी मोबाइल जो मर्चेंट थे उसकी लिस्टिंग करवाना शुरू किया, ताकि पता चले कि कौन सा व्यापारी कहां पर कितना सामान का लेन देन कर रहा है। तो इस तरह से पूरा एक मार्केट, मजबूत मार्केट रिफॉर्म सिस्टम किया, जिससे क्या हुआ कि इसका बहुत अच्छा इसमें काम हुआ, मतलब मार्केट सिस्टम से का रिजल्ट बहुत आया, है ना। द मीडिएटर, जो मीडिएटर थे उनको क्या लग गया, ब्लॉक लग गया, ब्लैक मार्केटर सब पनिश किए गए, सबको दंड दिया। जो भी पकड़ा जाता कोई ब्लैक मार्केटिंग करते हुए, कोई मीडिएट करते हुए, तो उसको क्या देता, उसको टॉर्चर करता था। तो इस तरह से पूरा दहशत फैल गया था और पूरा मार्केट सिस्टम, पूरा गवर्निंग सिस्टम कंट्रोल में आ गया था। The states granaries were filled to, uh, to filled with a stock grain, और स्टेट ग्रेनर्स एक बता बैठा था जो क्या करता था, जितने भी अनाज होती थी उसको स्टोर करके रखता था, और फिर वहां से क्या होता था, वहां से व्यापारी आते थे और लेकर के जाते थे, और व्यापारी के साथ डीलिंग होती थी, ठीक है। नायक होते थे जो एक काम करते थे, है ना। तो इस तरह से ग्रेन मर्चेंट के साथ नायक डील करते थे, और इस तरह से पूरा लेन देन का सारा हिसाब होता था। यहाँ पर अनाजों की ही सिर्फ खेती सेल परचेज नहीं होती थी, जानवरों की भी सेल परचेज होती थी। तो इसमें हॉर्स बहुत इंपॉर्टेंट होता था। हॉर्स से आपको क्वेश्चन पूछ सकता है कि हॉर्स कैसे थे, तो अच्छे किस्म के जो हॉर्स होते थे उस समय उसकी कीमत ज्यादा होती थी। टांका और जीतल दो रुपया चलाया था। टांका था चांदी का कॉइन और जीतल था कॉपर का कॉइन। तो एक हॉर्स, अच्छा वाला हॉर्स खरीदने के लिए 100 से 120 टांका पे करना पड़ता था। यानी अच्छे हॉर्स की कीमत क्या रखा था, 100 से 120 टांका, ठीक है। यानी चांदी के सिक्के 1 से 120 दोगे तो अच्छे घोड़े ले जाओगे। और छोटा जो घोड़ा होगा, जो घोड़ा एकदम बेसिक घोड़ा होगा, उसकी कीमत कम, उसकी कीमत 20 से 25 टांका होता था। तो इस तरह से पूरा सिस्टम बहुत अच्छा था इसका, जिससे इसकी पूरी रेवेन्यू इसके हाथ में थी, पूरा एडमिनिस्ट्रेशन इसके हाथ में था, बहुत अच्छा काम कर रहा था, बहुत बड़ा शासक बन गया था। और इसका नियत सिर्फ इतना था कि बहुत ही दुष्ट था, ठीक है। सोशल रिफॉर्म तो किया था, समाज में को कंट्रोल करना जानता था ये, ये खुद अत्याचार भले ही करता था, लेकिन सोशल रिफॉर्म बहुत अच्छा किया था। क्या किया था इसने सोशल रिफॉर्म में, तो इसने शराब जैसे थे जो वाइन वगैरह था उसको पर बैन लगाया था। सोशल रिफॉर्म में क्या काम किया था, तो शराब पर, वाइन को पर बैन लगाया था, है ना। और क्या किया था, तो कुछ और काम किया था, जैसे कि अल्कोहल, अल्कोहल की बात करें इस पर तो बैन लगाया ही था, है ना। प्रोस्टिट्यूशन पर बैन लगाया था, है ना। ये सब चीजों पर इसने बैन लगाया था, है ना। और इस तरह से टैक्स वगैरह का भी इसने एक सिस्टम बनाया था जिसमें कि पूजा पाठ पर भी टैक्स, जिसको जजिया कहते हैं, ये सब चलाया था। तो इस तरह से ये पूरा पैसों को की पकड़ किए हुए था, पूरा सिस्टम एडमिनिस्ट्रेशन इसके हाथ में था, पूरा आ, कोई लॉ ऑर्डर सब कंट्रोल में था और खुद एक्सपेडिशन करता था और जीतता जाता था। इस तरह से अब आगे चर्चा हम करेंगे स्टूडेंट उस विषय की जहां से इसकी जीत की कहानी शुरू होती है, कहां कहां जाता है, कैसे कैसे जीत जाता है, किन किन जगहों पर एक्सपेडिशन करता है, इन सब की चर्चा करते हुए कैसे अलाउद्दीन खिलजी का फिर एंड होता है, कैसी नई डायनेस्टी आती है, कैसे इसके बाद दूसरी डायनेस्टी की शुरुआत होती है। तो स्टूडेंट बने रहें, अगला लेक्चर फिर देखें। Thank you very much.